तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Everyone कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। तो आज मैं बात करने वाली हूँ जो मेरा शौक़ है तो वो है मेरा मेरा जो शौक़ है, मुझे सिलाई करना बहुत अच्छा लगता है। तो इसलिए मैंने वो एक अपनी जो आप लोग देखते हैं मेरी जो मशीन है वो ख़रीदी थी और उसमें काफ़ी कुछ फंक्शन है तो वो बहुत अच्छा मतलब इलेक्ट्रिक है तो जल्दी काम हो जाता है उससे। और मतलब मेहनत कम लगती है, जैसे कि वो वाली होती है तो पैर से चलानी होती है या हाथ से चलानी होती है, मेरे पास हाथ से चलाने वाली भी है, लेकिन मैंने ये वाली ली थी क्योंकि मुझे बहुत शौक़ था सिलाई का और मुझे लगता था कि मैं कुछ डिज़ाइनर कपड़े बनाऊंगी या मतलब तो उस हिसाब से मैंने ये वाली मशीन जो है ख़रीदी थी। तो आप लोग देखते ही होंगे मेरे पास वो इलेक्ट्रिक मशीन है। तो इसमें क्या होता है कि जहाँ पे मैं रहती हूँ ये है छोटी जगह, तो यहाँ पे जब इस मशीन में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो यहाँ पे कोई ठीक करने वाला नहीं मिलता है, तो मुझे इसको ले जाना पड़ता है जहाँ से मैंने इसको ख़रीदी थी, तो दूर पड़ता है वहाँ यहाँ से, और तो इसलिए प्रॉब्लम हो जाती है ऐसी चीज़ें जो है मैनेज करने में, जो जिनका हमारे यहाँ आसपास जैसे नहीं होती है कोई उसकी एजेंसी वगैरह, तो फिर इनको मैनेज करना मुश्किल होता है। तो रखना तो आसान होता है, मैंने ख़रीद ली थी, लेकिन इसको मैनेज मतलब इसका मैनेजमेंट <laughs> जो है, इसका रख रखाव जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। तो जब इसकी सुई भी अगर टूट जाती है ना तो वो भी मुझे आसानी से नहीं मिलती है और मुझे बहुत ज़्यादा इसके लिए मुझे परेशान होना पड़ता है, तब कहीं जाके इसकी सुई मिलती है। और इतना ज़्यादा यहाँ पे मैं किसी दुकानदार को या किसी को दिखाती हूँ अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है तो कोई समझ नहीं पाता है, ना कोई बताता है, और वो लोग कहते हैं कि वहीं लेके जाइए जहाँ से ली है। तो अब ये मैंने ली थी छतरपुर से, तो वहाँ पे क्या है कि थोड़ा सा सत्तर अस्सी किलोमीटर की दूरी है, तो ऐसे तो नहीं ले जा सकते हैं। कभी बहुत ज़रूरी काम होता है तब जाते हैं और उसी चक मतलब जैसे कोई काम हुआ गए तो लेके चले गए, फिर उठाने की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए मैंने आ, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अपने लिए ऐसा सर दर्द पाल लिया है ये, और वो हाथ वाली तो ऐसे ही कहीं भी ठीक हो जाती है। तो कहते हैं ना कि आ, आ, हाथी तो बांध लेंगे लेकिन फिर उसको खिलाना मुश्किल हो जाता है, तो वही दशा मेरी इसकी हो रही है। और मैं दो बार इसको ले जा चुकी हूँ, एक बार दो बार डाल ले जा चुकी हूँ। एक बार मैं सर्विस, इनकी क्या है सर्विस भी होती है और यहाँ पे होती नहीं है, तो सर्विस करवाने में ले गई थी। जब वो ख़राब ही हो गई थी, मतलब सर्विस तो उसकी होनी थी छः महीने बाद, लेकिन वो ख़राब हो चुकी थी, तो फिर मैं इसको ठीक करवाने के लिए ले गई थी। तो उन्होंने कहा था कि आपने सर्विस नहीं करवाई इसलिए प्रॉब्लम आ रही है, तो उन्होंने कर दी थी। लेकिन फिर वो चार महीने बाद आई थी मेरे घर वापस सर्विस होके, तो ये इसमें दिक्कत हो जाती है। और शहरों में ऐसा है कि इनके शोरूम होते हैं तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आपने यहाँ से उठाई है वहीं पे आप तो मतलब ले जाइए तो उनकी सर्विस हो जाती है, सब कुछ हो जाता है। तो ये मेरी दशा है इस मशीन में, लेकिन काम बहुत अच्छा करती है और जल्दी कर देती है। कुल मिला के इसमें बहुत जल्दी काम होता है क्योंकि हाथ में मेहनत भी नहीं लगती है ज़्यादा, और सिलाई अच्छी भी अच्छी आती है। और उसमें बहुत सारे फंक्शन हैं, कढ़ाई वगैरह जो है, कढ़ाई होती है, काज जो है वो भर जाते हैं, बटन भी लग जाते हैं इसमें, बहुत कुछ होता है इसमें। लेकिन बस यही है कि इसके जो टूल्स हैं वो अगर कहीं मतलब इसका जो कुछ भी टूल्स वगैरह जो भी मिले थे, तो मैं क्या है जल्दी में उठा लेके आई थी, तो उन्होंने यूज़ करना भी नहीं मुझे पता था वो, तो फिर मैंने बाद में इसी पे वाई टी पे वो सर्च कर कर के देख लिया था, तो आने लगा है का मतलब उसको चलाना, ऑपरेट करना। और फिर मैंने वाई टी पे ही सर्च करके देख लिया था, तो मैं उसको थोड़ा बहुत सर्विस कर देती हूँ। जैसे ऑयलिंग वगैरह जो है करनी होती है, उसमें ज़्यादा ऑयल कहीं डालना नहीं होता है, बस वहीं पे डालना होता है, हमें मैंने दिखाया था। तो इसी से मैंने देख देख के और उसकी मतलब सर्विस करना भी सीख लिया है, तो बस मैं कर देती हूँ। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको कि आज मैंने किस तरीके से इसकी सर्विस की। तो चलिए अब सिल देते हैं हम बैग को। और मैंने आपको बताया ही था कि बैग उसका संयोग का जो नया बैग है बिल्कुल पहली बार लेके जा रहा था और वो यहाँ से खुल गया था, तो उसको ही ठीक कर लेते हैं। तो अभी मैं ताकत लगा के उसकी जो बेल्ट है जो टांगते हैं उनको खींच रही थी तो वो नहीं निकल रही थी। तो मैं बता रही थी कि देखो वैसे तो नहीं निकल रही हैं, लेकिन अगर वो ले जाता तो रास्ते में ज़रूर निकल जाती बिल्कुल से। तो ये देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको कि मैं इस तरीके से रख के और सिलाई रख दूँगी इस पर। तो ये देखिए मैंने सिलाई रख दी है और ये बहुत मजबूत जो है अब सिल के तैयार हो जाएगा, क्योंकि मैंने इसमें वैसी सिंपल वाली सिलाई जो होती है वो वाली नहीं रखी है, इसमें जिग जैग वाली जो है ये देखिए आपको सिलाई शायद दिख रही होगी। तो जिग जैग वाली जो सिलाई है वो थोड़ा ज़्यादा मजबूत हो, होती है। तो ये मैंने आपको स्लो मोशन में दिखाया था किस तरीके से मैं रख दूँगी इसमें। और मैंने इसमें डबल सिलाई रख दी थी। तो ये देख लीजिए, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल से कहीं से लग ही नहीं रहा है कि ये फटा भी था। तो इतनी मजबूती से मैंने सिलाई रख दी है, लेकिन अभी मैं इसके ऊपर से एक सिलाई और रखूँगी ताकि ये और ज़्यादा मजबूत हो जाए। तो ये देखिए, और ये इसके ऊपर से मैं फिर एक बार सिलाई रख दूँगी तो ये बिल्कुल बिल्कुल से बिल्कुल मजबूत हो जाएगा, आप कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। तो ये और दूसरी जगहों से फट जाएगा, लेकिन यहाँ से नहीं फटेगा। तो इस तरीके से मैंने सिल दी है। तो मैं आपको यही सिलाई दिखा रही थी कि इसमें इस तरीके से जिग जैग वाली सिलाई जो आती है और ये बहुत मजबूत हो जाती है। तो बस इसके बाद ये मशीन जो है बहुत दिक्कत करने लगी थी, काफ़ी दिनों से प्रॉब्लम कर रही थी और बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी इसमें। तो मैंने इसका सोचा कि चलो मैं आज इसकी सर्विस कर देती हूँ, जितनी मुझसे जैसे भी बनेगी। तो जितना मुझे दुकान वालों ने बता दिया था कि आप ऐसे कर लिया करिए घर पे और इतनी दूर तक लेके आते हैं हम, आप तो परेशान मत हुआ करिए। और बस इस तो फिर मैं उतना ही आप कर लेती हूँ। थोड़ा सा यूट्यूब पे भी कुछ एक दो वीडियो देखे थे इसके, तो बस उसको ठीक कर लूँगी मैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी धूल मिट्टी जो है मैं निकाल रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए इतना कचरा जो है इसमें इकट्ठा हो गया था, तो वो कैसे चलती। तो इसको भी आ, उसका <laughs> जो है काम तो हम लोग ले लेते हैं, उससे काम करवाते रहते हैं, लेकिन उसके खाने पीने का और उसकी साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं। तो आज मैंने उसकी ऑयलिंग कर दी है और साफ़ सफाई भी मैं अच्छे से कर दूँगी। और ऑयलिंग करने से क्या होता है कि इसके जो जितने भी वो हैं तो वो स्मूथ चलने लगते हैं। और इसमें तो बेचारे वो पता नहीं कब से, कम से कम एक दो साल से तो मैंने उसकी सर्विस नहीं करवाई और इसकी सर्विस करवानी होती है और बहुत ज़रूरी भी होती है, नहीं तो ये बस यही दिक्कत होने लगती है। लेकिन क्या करूँ, मेरे यहाँ होती नहीं है। ये देख लीजिए आप ये किस तरीके से, तो मैं जितना खोल पाती हूँ मतलब मशीन को तो खोल के और कर देती हूँ। वैसे खोल तो लेती हूँ मैं, पूरी मशीन को खोल लेती हूँ और लेकिन फिर वही है। ये देखिए आप इसके अंदर कितना कचरा है, ये आप देख सकते हैं। और मैं वही दिखाने की कोशिश कर रही थी। तो बताइए वो कैसे चलती, उसको भी तो आ, मतलब आ, लगातार काम लेते हैं हम उससे और उसका ध्यान नहीं रखते हैं। तो चाहे वो मशीन हो या इंसान हो, और हम अगर उससे काम लेते हैं तो थोड़ा सा उसका हमें ध्यान भी रखना होता है। अगर हम ध्यान नहीं रखेंगे तो वो ख़राब हो जाएगी। उसी तरीके से इंसान भी है कि अगर इंसान से हम लगातार काम ले रहे हैं और उसको आराम नहीं दे रहे हैं, पौष्टिक खाना नहीं दे रहे हैं और नहीं कुछ नहीं हो रहा तो वो बीमार पड़ जाएगा और वो भी काम करना बंद कर देगा।
तो वैसे ही मशीन का हाल है तो ये देखिए मैंने उसको आज अच्छे से साफ़ कर दिया है। तो अब ये बहुत स्मूथ चल रही थी और ये देखिए मैंने ऑयलिंग भी कर दी है। और मशीन का जो ऑयल होता है बस यहीं पे डलता है, इसमें और कहीं नहीं डलता है। तो उन्होंने बता दिया था दुकान वाले भैया ने कि यहाँ पे बस इसकी ऑयलिंग कर दिया करिए। और उन्होंने ही कहा था कि आप इसमें कुछ ज़्यादा परेशान मत होइए सर्विस के चक्कर में, और आप इसकी यहाँ पे सफाई कर करके और ऑयलिंग कर दिया करिए, बस इतना ही आ, मैं अच्छी चलने लगेगी। और मुझे काफ़ी दूर तक लेके जाना होता है इसको सर्विस करवाने के लिए, इसीलिए इतना लेट हो जाता है, मैं नहीं करवाती हूँ। और जब भी लेके जाती हूँ तो तुरंत वो कर नहीं देते हैं, तो उनकी दुकान पर रख के और आ जाती हूँ। तो तीन तीन चार चार महीने तक ये दुकान पे ही पड़ी रहती है और फिर इसके बाद उठाना होता है, तो ऐसा हो जाता है। तो जो चीज़ हमारे आ, कहते हैं ना कि तो अब ये देख लीजिए आप, मेरा राशन कुछ थोड़ा सा मैंने किचन का सामान है जो ख़त्म हो गया था वो मंगवाया था। तो ये सूजी है, या यूँ कह लीजिए कि दीप वो उसकी होली की जो है तैयारी हो रही है, तो होली के लिए ही मैंने गुजिया बनाने के लिए मैदा और सूजी मंगवाई थी। तो और कुछ सामान भी कुछ ख़त्म हो गया था, वो भी आ, आ, उसी में लेके आ गए थे। तो ये देखिए ग्रीन टी मेरी ख़त्म हो गई थी, मैं ग्रीन टी पीती हूँ। ये साबुन है और ये बेसिक सी चीज़ें हैं हमारे घर में जो यू रोज़ यूज़ होती हैं, तो ये ख़त्म हो गई थी, तो इनको भी मैंने मंगवा लिया था। और वैसे मुझे मंगवाया मैंने गुजिया के लिए ही था कि गुजिया बनाना है होली पे, तो थोड़ी सी सूजी, मैदा और ड्राई फ्रूट मंगवाए थे मैंने। और ये देखिए, तो जो मंगवाया था वो बादाम मंगवाए थे, तो वो काजू लेके आए थे। और जो है मैदा मंगवाई थी तो मैदा ले लाए नहीं थे और सूजी बस लेके आए थे। अब देखिए आज फिर से उन्हें मतलब लेने जाएंगे वो। और ये देखिए चीनी, तो मैंने मैदा मंगवाई थी तो उसके बदले में वो चीनी लाए थे। और मैंने आ, आ, वो बादाम मंगवाए थे तो उसके बदले में वो काजू लाए थे। तो ये हो गया था हमारे यहाँ। तो ऐसा अक्सर हो जाता है कि कुछ मंगवाते हैं और कुछ लेके आ जाते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे आपको कल के ब्लॉग में। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Bye bye friend.